हरे कृष्णा। Chaitanya Charitamrit Adi-Lila अध्याय छ श्लोक नंबर 51 से आज हमें पढ़ना है। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। श्लोक नंबर 51। এই মত গায় নাচে করে অট্টহাস, লোকে উপদেশে হো চৈতন্যের দাস। চৈতন্য গোসাই মোরে করে গুরু জ্ঞান, তথাপি মুর হয় দাস অভিমান। কৃষ্ণ প্রেমের এই এক অপূর্ব প্রভাব, গুরু সম লঘুকে कराय दास्य भाव। बहुत महत्व महत्वपूर्ण है ये श्लोक। हम ये अध्याय अद्वैत आचार्य की महिमाओं के बारे में पढ़ रहे हैं और अद्वैत आचार्य जो है भगवान कृष्ण के प्रेम में पागलों की तरह नाचते, जैसे बहुत आनंदित होता है कोई व्यक्ति तो कैसे नाचते हैं, तो वैसे नाचते हैं, वैसे गाते हैं, हंसते हैं। हंसते क्या है, अट्टहास करते हैं ना, बहुत जोर जोर से जैसे हंसते हैं वैसा। और सबको यही उपदेश देते हैं कि भगवान चैतन्य महाप्रभु के प्रेमी दास बनो, मतलब प्रेम करो भगवान से और प्रेम पूर्वक उनकी सेवा करो। अद्वैत आचार्य सोचते हैं कि चैतन्य महाप्रभु मुझे अपना गुरु मानते हैं। चैतन्य महाप्रभु से बहुत ज़्यादा बड़े हैं, करीब 40 साल अद्वैत आचार्य, और उन्होंने ही प्रे करके भगवान को भक्त रूप में धरातल पर बुलाया है। और इसीलिए जो है वो गुरुजनों को जैसे आदर करते हैं वैसे अद्वैत आचार्य को आदर करते हैं। लेकिन अद्वैत आचार्य सोचते कि तो भी मैं अपने आप को उनका दास मात्र अनुभव करता हूँ और तथापि हो मूढ़ है दास अभिमान, दास समझकर मुझे जो अभिमान है, जो मुझे आम, ये अच्छा लगता है, ये दास समझकर अच्छा लगता है। तो भगवान की प्रेम की यह स्पेशलिटी है, जैसे पांच रस में भक्त भगवान से प्रेम करते हैं, शांत रस, दास्य रस, इसमें तो है ही दास्यता का भाव, दास्य रस है। लेकिन जो साख्य रस है, सखा है, कृष्ण के कंधे पे चल रहे हैं, कभी कृष्ण के साथ खेल खेल में युद्ध कर रहे हैं। तो ये सब, ये जब जो जो करते हैं सखा, तो भी उनके मन में दास भाव ही प्रधान रहते हैं कि मैं, हम कृष्ण के सेवक हैं। वात्सल्य, साख्य का तो छोड़िए, वात्सल्य मतलब भगवान कृष्ण के माता पिता बन के जो भक्त आते हैं उनमें भी ये दास भाव रहते हैं, और माधुर्य गोपिकाओं में भी। अर्थात दास्य भाव जो है ये एक बहुत सुंदर भाव है जो सारे भावों में रहता ही है। तो यहाँ पे श्रील प्रभुपाद जी श्लोक नंबर 53 के तात्पर्य में एक बात बताते हैं कि भक्ति के दो प्रकार हैं, पांचरात्रिक विधि तथा भागवत विधि। भागवत विधि जो है वो दिव्य प्रेममय सेवा की विधि है। पांचरात्रिक विधि विधान में लगा रहता है कि आ, उनका जो भगवत प्रेम है, भगवान के प्रति जो प्रेम है, ऐश्वर्य और आदर के स्तर पर रहता है। तो इस तरह से अगर कृष्ण से कोई वरिष्ठ जन भी हो तो भी अपने आप को कृष्ण के सेवक मानते हैं। जैसे युधिष्ठिर महाराज और भीम, अर्जुन के समवयस्क थे कृष्ण, तो युधिष्ठिर और भीम के भी वो चरण स्पर्श करते थे, कुंती बुआ के चरण स्पर्श करते थे, लेकिन फिर भी कुंती अपने आप को कृष्ण की दासी ही मानती थी। युधिष्ठिर और भीम भी कृष्ण के भक्त ही थे। तो ये अपूर्व प्रभाव है कृष्ण भक्ति का। तो इसके प्रमाण के लिए कृष्णदास कविराज गोस्वामी जी चैतन्य चरितामृत में आगे बताते हैं, अन्येर का कथा ब्रजे नंद महाशय। अन्येर का कथा, अन्यों की क्या बात करें, नंद महाराजा की बात करते हैं। तार सम गुरु कृष्णेर आरो केह नय। उनके समान गुरुजन, पिता के समान गुरुजन कृष्ण का और कोई भी नहीं है नंद महाराज के समान। शुद्ध वात्सल्य ईश्वर ज्ञान नहीं तार, ताहाई के प्रेमे कराय दास्य अनुकार। इतना शुद्ध वात्सल्य भाव है नंद महाराज में, तो उनके अंदर ऐसा ज्ञान, मतलब ऐसा नहीं सोचते कि कृष्ण भगवान है, वो सोचती है मेरे पुत्र है। तो वात्सल्य भाव बहुत प्रधान है, फिर भी वो कृष्ण के दास ही अनुभव करते, कृष्ण की सेवा में ही लगे रहते हैं। और कहते हैं नंद महाराज उद्धव से, सुनो उद्धव सत्य कृष्ण अमार तनय। हे उद्धव सुनो, ये सत्य है कि कृष्ण मेरा पुत्र है। ते हो ईश्वर है न यदि तुम्हार मने लय। लेकिन तुम्हारा मन अगर बोलता है कि वो एक ईश्वर है कृष्णा, तथापि ताहाते रहो मोर मनोवृत्ति, तुम्हारा ईश्वर कृष्ण हो मोर मति। तथापि मेरा मति जो है पुत्र ही, पुत्र में ही रहेगा कि मेरा पुत्र है। यद्यपि ये ईश्वर है तो भी मेरा मति पुत्र में ही रहेगा और मेरी प्रार्थना है कि मेरा मन तुम्हारे भगवान कृष्ण के प्रति अनुरक्त हो। एक श्लोक आता है जिसमें हाँ बोला गया है, ये श्लोक इस प्रकार है। मनसो वृत्तयो नः स्युः कृष्णपादाम्बुजाश्रयः वाचोभिधायि निर्नम्नं कायस्तत्प्रहणनादिषु। हमारे मन तुम्हारे भगवान कृष्ण के चरणों में अनुरक्त हो, हमारे जिह्वाएं उनके पवित्र नामों का कीर्तन करे और हमारे शरीर उनके समक्ष दंडवत प्रणाम करे। श्रीमद् भागवतम दसम स्कंद से लिया गया है ये श्लोक। कर्माभिर्भ्राम्यमाणानं यत्र क्वापीश्वरेच्छया मंगलाचरितैर्दानै रतिर्नः कृष्ण ईश्वरे। हम ईश्वर की इच्छा से अपने कर्मवश भौतिक ब्रह्मांड में जहाँ भी भ्रमण करें, हमारे पुण्य कर्म भगवान कृष्ण के प्रति हमारी अनुरक्ति को बढ़ाते रहे। तो ये जो श्लोक है, महाराज नंद तथा उनके संगी वृंदावन वासियों ने मथुरा से आए उद्धव से कहा। उद्धव आए थे ना मथुरा बता कृष्ण का मैसेज देने के लिए, तब उनको कहा उद्धव को। तो उनका एक ही इच्छा है कि भगवान कृष्ण के प्रति उनका अनुरक्ति बढ़ता रहे, यही शुद्ध भक्त की इच्छा होती है। भगवान कृष्ण ने वृंदावन के मित्र जिनकी, जिनमें श्रीदामा मुख्य है, उनके प्रति शुद्ध सख्य प्रेम रखते हैं। श्रीदामा राधा रानी का भाई, उन्हें भगवान के ऐश्वर्यों का कोई ज्ञान नहीं है। अपने सखाओं का, सखा तो मानते हैं कि हमारे कृष्ण दोस्त है, कौन से भगवान का कौन से ऐश्वर्य। एक बार सखाओं ने एक बार लोगों से सुनते हैं कि भगवान तो एक बार बोला कि आप हमें वैकुंठ का, वैकुंठ ले चलो, आपके हमने सुना आपका वैकुंठ जो है तो आ, हमें वैकुंठ ले चले। तो भगवान ने कहा कि ठीक है आँखें बंद करो और वैकुंठ ले चले। तो वैकुंठ में जैसे ही ग्वाल बाल पहुँचे, उनका ड्रेस ग्वाल बाल का ड्रेस है, लाठी लेकर <laughs> गाय को चराने वाला लाठी लेकर और आपस में बात कर रहे हैं। तो वैकुंठ में तो बहुत डिसिप्लिन है और वैकुंठ में जो विष्णुदूत है वो भगवान के सेवक है। उन्होंने कहा हल्ला मत करो, आप आराम से बात करो, ये वैकुंठ है। तो उन्होंने बहुत डिसिप्लिन दिखाया। तो फिर ग्वाल बाल बोले कृष्ण कहाँ है? बोलते वहाँ बैठे हैं भगवान। तो उनको ले गए वहाँ तक, तो देखा कि सब एकदम डिसिप्लिन्ड है, ऐसा माहौल है, वृंदावन जैसा नहीं है, जैसे गांव का माहौल होता है वैसा नहीं है। तो फिर क्योंकि वैकुंठ तो, तो वैकुंठ है, कोई भी कितना भी बढ़िया जगह हो कोई तुलना नहीं हो सकता है। तो ऊपर से बहुत डिसिप्लिन्ड है सब कुछ, सबसे ऐश्वर्य भाव प्रधान है और भगवान जो है भगवान है, सेवक अपने आप को सेवक मानते हैं, दास्य भी भाव है बहुत ज़्यादा। तो जब आप गए तो भगवान कृष्ण बैठे हुए हैं और लक्ष्मी जी भी है और भगवान मुस्कुरा रहे हैं। तो भगवान का ऐसा रूप देखकर उन्होंने सोचा कि ये मतलब जैसे सिंहासन में कोई बैठे हैं, कृष्ण कभी ऐसा नहीं करते ना कि ग्वाल बाल आए और कृष्ण सिंहासन में बैठे हैं, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे कुछ अलग ही माहौल है। तो उन्होंने बोला हमें नहीं वैकुंठ में रहना, हमें फिर से वापस वृंदावन ब्रज में ले चलो। जैसे आप घर में हैं, घर का माहौल अलग होता है, ऑफिस में वही आपके पापा अगर बॉस है, ऑफिस उनका है, मतलब वो कंपनी का मालिक है, तो वहाँ पे उनका व्यवहार अलग हो जाता है। तो इसीलिए जो भक्तगण है जिसके अंदर ब्रज भाव है, तो वो कभी भी वैकुंठ जाने की भी कामना नहीं करते, उनको बस गोलक वृंदावन ही जाना है या भौम वृंदावन में रहना है, क्योंकि यहाँ पे जो भाव है कृष्ण के प्रति वो डिफरेंट है, माधुर्य भाव है, बहुत ज़्यादा क्लोजनेस है, बहुत ज़्यादा स्वीटनेस है, ऐश्वर्य भाव नहीं है। अपना अपना समकक्ष समझते हैं कृष्ण को ग्वाल बाल। इसलिए जब गोवर्धन लीला हुआ था तो लीला के बाद कृष्ण को बोलते हैं अरे तुमको क्या लगता है तुमने अकेले गोवर्धन उठाया, हमने भी तो लाठी लगाया था, और चलो तुमने उठाया भी, जब राधा रानी ने गोवर्धन के अंदर प्रवेश किया तो आपका हाथ हिल गया था, तो हमने ही लाठी से संभाल के रखा था गोवर्धन को। तो इस तरह से बातें करते हैं। लेकिन फिर भी यद्यपि वे भगवान से लड़ते हैं, उनके कंधों पर चढ़ जाते हैं, किंतु दास्य भाव में वे उनके चरण कमलों की पूजा करते हैं सारे ग्वाल बाल।
चैतन्य महाप्रभु भी एक बार जगन्नाथ जी का दर्शन कर रहे थे तो एक बूढ़ी अम्मा आई और उनको, क्योंकि बहुत भीड़ होती है, दिखाई नहीं देते भगवान, तो वो देखा चैतन्य महाप्रभु तो बहुत लंबे थे, तो भगवान महाप्रभु के कंधे पे वो चढ़ के जगन्नाथ के दर्शन कर रही है। तो सब लोग उनको रोकने के प्रयास किया, पर चैतन्य महाप्रभु ने कहा नहीं नहीं, उनको रोको मत, उनको दर्शन करने दो। और महाप्रभु कहते हैं ऐसी तीव्र इच्छा, ऐसी तीव्रता जगन्नाथ के दर्शन करने के लिए कब आएगी हमारे अंदर। तो कहने का तात्पर्य है कि वो बूढ़ी अम्मा इतना ज़्यादा तीव्रता थी उनके हृदय में कि जगन्नाथ का दर्शन करने उन्होंने ये भी नहीं देखा कि चैतन्य महाप्रभु के ऊपर ही चढ़ गए। तो ऐसे ही एक कथा आती है कि एक जो है आ, संत था, तो वो अपना आ, प्रार्थना कर रहा था। एक्चुअली ऐसे बोलते एक फ़कीर था, वो अपना नमाज पढ़ रहा था। तो इतने में एक लड़की जो है सोलह साल की, वो अपने प्रेमी से मिलने जा रही थी घर वालों को बिना बताए। तो उसको भाग के जाना था और मिल के फिर वापस भी आना था। तो भाग के गई और जाते समय क्योंकि वो रास्ते में ही नमाज पढ़ रहे थे, तो उनके ऊपर से ही चली गई, उनको पाँव लग गया। तो उनका थोड़ा सा ये हुआ कि कौन लड़की है, तो वो वहाँ पे रुके कि ये आए तो मैं इसको बताऊँ वापस कि ऐसा नहीं करना चाहिए। तो जब वो लड़की आई तो बोला तुम तो मेरे ऊपर से चढ़ के चली गई पाँव रखे, तो ये तो अच्छी बात नहीं है। तो लड़की ने कहा नहीं, मैं ऐसा क्यों करूँगी बाबा, मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ, मैं आपको पाँव क्यों लगाऊंगी। तो बोलते नहीं, ऐसा किया है तुमने। तो फिर उस लड़की में ये आया तो उन्होंने बोला कि जब मैं अपने प्रेमी से मिलने जा रही थी शायद मेरा ध्यान नहीं रहा, इसलिए मुझे कुछ पता नहीं चला, क्योंकि मेरे मन में वही चल रहा था कि कैसे मैं उनसे जल्दी से जल्दी मिलूँ। तो फिर फकीर ने सोचा कि वाह, यहाँ इनका इतना ज़्यादा ध्यान है कि वो आ, कुछ भी उसको ध्यान ही नहीं है रास्ते में किसके ऊपर पैर चढ़ा के जा रही है, और मैं भी अपने अल्लाह को याद कर रहा हूँ, भगवान को, लेकिन मेरा ध्यान लेकिन टूट गया। यानी इस लड़की की तीव्रता, जो उनका भौतिक प्रेम भी है भले ही, वो तीव्रता इतना ज़्यादा है कि मेरी तीव्रता से कम है। यानी जो भगवान की भक्ति में रम रहता है और उसकी तीव्रता जितना अधिक होता है, वो संसार के लोग क्या कर रहे, कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, और उनमें इंटरफियर करना, उनकी बातों को बुरा मानना या कोई बातों से उनकी दुख होना, ये सब होता ही नहीं है जो बहुत ज़्यादा तीव्रता है जिनके अंदर भगवान से प्रेम करने की। तो ये एक बहुत सुंदर उदाहरण है कि उनको सुध-बुध नहीं होता है। तो यहाँ पे एक श्लोक आता है, श्रीमद् भागवतम से उद्धृत किया गया है। पाद संवाहनं चक्रुः केचित्तस्य महात्मनः अपरे हत पाप्मानो व्यजनै सामविजयन्। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण के कुछ मित्र उनके पाँव दबाते थे। वैसे तो कंधे पे भी चढ़ जाएँगे, बोलेंगे हम तुम्हारे इक्वल है, युद्ध भी करेंगे, लेकिन पाँव दबाते हैं। उनके उनके अंदर उनके अंदर दास सेवा करके कृष्ण की उनको आनंद आता है। और अन्य मित्र जिनके पाप कर्म फल नष्ट हो चुके हैं, अपने हाथ में पंखा लेकर भगवान को पंखा झलते थे। जैसे धेनुकासुर का वध करने के बाद ये श्लोक टेन पॉइंट फिफ्टीन पॉइंट सेवनटीन है। धेनुकासुर वध करने के बाद भगवान कृष्ण तथा बलराम गो बालकों के साथ किस तरह खेलते थे उसके ऊपर है। और भगवान, ऐसा लगता है कि भगवान आप रेस्ट करेंगे तो कोई पाँव दबाते, कोई पंखा झलते, ऐसे करते थे। श्लोक नंबर सिक्सटी सिक्स, यहाँ पे माधुर्य भाव में स्थित गोपियों के बारे में बताया गया है। कृष्णेर प्रेयसी ब्रजे जत गोपीगण, चार पद धूलि करे उद्धव प्रार्थना। कृष्ण की प्रे प्रेयसी जो गोपीगण है, जिसकी पद धूलि, चरण धूलि उद्धव भी कामना करते हैं, इतना वंदनीय है गोपीगण, भक्तों में सर्वश्रेष्ठ है। যা সবার উপরে কৃষ্ণের প্রিয় নাহিয়ান, তাহারা আপনাকে করে दासी अभिमान। जा সবার উপরে কৃষ্ণের प्रिय नाहियान, उनसे अधिक प्रिय कृष्ण को और कोई भी नहीं है, ऐसी गोपियां तो वो लोग भी अपने आप को कृष्ण का दासी मानकर ही ज्यादा खुश होती है। गोपी गीत जब गाती है गोपियां, रासमंडल से कृष्ण गायब हो जाते हैं तो समस्त गोपियां एकत्रित होती है और गोपी गीत गाती है। वो लोग ये भी बोलते हैं अशुल्क दासी का, हम आपके बिना शुल्क दिया हुआ, सैलरी दिए बिना ही हम आपकी दासी है। और एक बहुत सुंदर स्टैंजा यहाँ उद्धृत किया गया है ten point thirty one point six. Braj जनार्तिहन वीरयोषिता निज जनस्मया ध्वंसनास्मिता। भज सखे भवत् किङ्करी स्मनो जलरुहा ननं चारु दर्शय। हे प्रभु, हे वृंदावन के निवासियों के कष्टों के हर्ता, हे समस्त स्त्रियों के नायक, अपनी मृदु मधुर मुस्कान से अपने भक्तों के गर्व को नष्ट करने वाले हे भगवान, हे सखे हे सखे, हम आपकी दासियाँ हैं। कृपया हमारी इच्छा पूर्ति करें और हमें अपने आकर्षक कमल मुख का दर्शन प्रदान करें। गोपियों की इच्छा पूर्ति क्या है? कृष्ण का दर्शन, बस यही चाहिए। शुद्ध भक्त को चाहिए कृष्ण का दर्शन, कृष्ण का स्मरण, कृष्ण की कथा, ये सब चाहिए। तो आगे बताते हैं, हे उद्धव, ये सचमुच दुख की बात है कि कृष्ण मथुरा में वास कर रहे हैं। क्या उन्हें अपने पिता के घरेलू कार्यों, अपने मित्रों तथा ग्वाल बालों की याद आती है? उद्धव से पूछती है। हे महात्मा, क्या वे कभी हम दासियों के विषय में बात करते हैं? गोपियाँ पूछती, क्या कृष्ण तो निरंतर स्मरण करते हैं समस्त गोपिकाओं को। बोलते हैं, क्या ये वे कब हमारे मस्तकों को अपने अगरु सुगंधित हाथ से स्पर्श करेंगे? अगरु सुगंधित, भगवान का जो शरीर है वो दिव्य है और अत्यंत सुगंधमय है और अत्यंत उज्जवल है, बहुत ही करुणा बरसता है, तो उनका स्पर्श पाने के लिए कौन आकुल नहीं होंगे। तो गोपियाँ बोलते, कब हमारे मस्तक को स्पर्श करेंगे उनका हाथ। आगे बताते हैं कृष्णदास कविराज गोस्वामी, ताम सबार कथा रहु श्रीमती राधिका, সবা হইতে সকলাংশে পরমাধিকা। তেরো যার দাসী হইয়া সেবেন চরণ, যার প্রেম গুণে কৃষ্ণ বদ্ধ নক্ষণ। अन्य गोपियों का तो क्या ही कहना, यहाँ तक श्रीमती राधिका जो सबसे अधिक प्रिय है कृष्ण को, जो सब में हर प्रकार से श्रेष्ठ है, जिन्होंने अपने प्रेम गुणों द्वारा श्री कृष्ण को सदा के लिए बांध लिया है, उनकी दासी के रूप में, कृष्ण की दासी के रूप में कृष्ण की सेवा करती रहती है। जो कृष्ण राधा रुच जाए तो अपना मस्तक राधा के चरणों में रख देते हैं, बांसुरी भी रख देते हैं, वो राधिका कृष्ण के दासी रूप में ही सेवा करती रहती है। तो ये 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 जो है, जब रास नृत्य अपने चरम वेग पर था, तब कृष्ण अन्य सारी गोपिकाओं को छोड़कर केवल श्रीमती राधा रानी को ही साथ लेकर अदृश्य हो गए थे। उस समय सारी गोपिकाएं जो है विलाप करने लगी कृष्ण को ना देखकर, और अपने पद से गर्वित श्रीमती राधा रानी ने कृष्ण से प्रार्थना की कि वो जहाँ भी जाए, जहाँ भी चाहे राधा रानी को अपने अपने गोद में लेकर उठाकर ले चले। तब कृष्ण तुरंत उस स्थान से अंतर्धान हो गए और श्रीमती राधा रानी विलाप करने लगे। कैसे? हा नाथ रमण पृष्ठा क्वासी क्वासी महाभुज दास्यास्ते कृपणाया मे सखे दर्शय सन्निधिम। हे नाथ, हे मेरे पति, हे परम प्रिय, हे बलिष्ठ भुजाओं वाले, आप कहाँ हैं? आप कहाँ हैं? हे सखे, अपनी दासी के समक्ष आप प्रकट क्यों नहीं होते, जो आपकी अनुपस्थिति के कारण अत्यंत दुखी है? श्रीमती राधिका कहती है। और द्वारका धाम में जो रानी, रानियां हैं सोलह हजार एक सौ आठ, सबके सब कृष्ण अपने आप को कृष्ण की दासी मानती है। उनके पास तो हजारों हजारों दासियां होती है। हर रानी के लिए भगवान ने एक महल, बड़ा सा महल, सरोवर, बगीचा, सब फैसिलिटी है। हजारों हजारों दासियां हर महल में रह रही है सेवा के लिए। फिर भी रानियां कृष्ण की सेवा स्वयं ही करती है, क्योंकि अपने आप को वो दासी मानती है कृष्ण की। जब जरासंध तथा अन्य राजा अपने अपने धनुष बाण उठाए, रुक्मिणी, रुक्मिणी बोलती है, ये श्लोक Chaitanya Charitamrit Adi-Lila 6 चैप्टर के थर्टी सेवेंटी थ्री श्लोक है, पर लिया गया है भागवतम से दसम स्कंद एट्टी थ्री चैप्टर आठवां श्लोक है। चैद्याय मार्यायितुमुद्यत कार्मुकेषु राजस्वजेया भटशिखरिताङ्घ्रिरेणुः नित्ये मृगन्द्र इव भागमजावियुथात् तच्छ्रीनिकेतशरणोऽस्तु ममार्चनाय। जब जरासंध तथा अन्य राजा, रुक्मिणी कहती है, अपने अपने धनुष बाण उठाए मुझे शिशुपाल को दान रूप में देने के लिए उद्यत है। रुक्म ने तो शिशुपाल के साथ ही रुक्मिणी का विवाह तय कर रखा था, लेकिन रुक्मिणी को नहीं करना था, रुक्मिणी को तो कृष्ण से ही करना था, वो तो लक्ष्मी है। तो उन्होंने मुझे उनके बीच से बलपूर्वक इस प्रकार खींच लिया जिस प्रकार सिंह अपना भाग भेड़ों और बकरियों के बीच में से ले जाता है। तो बाकी राजाओं को भेड़ बकरी कहा गया है, कृष्ण को सिंह के साथ तुलना किया गया है यहाँ पे। अतः उनके चरण कमलों की धूली अजेय सैनिकों का ताज है। वे चरण कमल जो लक्ष्मी जी के आश्रय है, मेरी पूजा की अभिष्ट बने। यानी लक्ष्मी देवी यानी रुक्मिणी देवी भी कृष्ण को, कृष्ण की खुद को दासी ही मानते हैं। यह जानते हुए कि मैं उनके चरण कमलों का स्पर्श पाने के लिए तपस्या कर रही हूँ। भगवान जानते हैं, अंतर्यामी हैं, हम क्या तपस्या करते हैं, क्या भाव रखते हैं, कृष्ण हर दिन देख रहे हैं।
वे अपने मित्र अर्जुन के साथ आए और उन्होंने मेरा पानी ग्रहण किया। फिर भी कृष्ण के घर का फर्श बुहारने में लगी हुई मात्र एक दासी हूँ। तो रानी कालिंदी ऐसे, ये वाला श्लोक रानी कालिंदी कहती है द्रौपदी से। कालिंदी कौन है? यमुना देवी, जो कृष्ण की पटरानी है। तो कहती है कि मैं तपस्या कर रही थी, पानी के अंदर तपस्या कर रही थी कालिंदी। तो अर्जुन के साथ कृष्ण आए थे, तो अर्जुन पहले गए थे कालिंदी देवी से मिलने। फिर पता चला कि कृष्ण, और कृष्ण ने अर्जुन को भेजा, पता करो कौन है स्त्री। तो फिर विवाह होता है। तो बाद में जब द्रौपदी से मिलते हैं तो वो कहते हैं कि वैसे तो वो, वो सब जानते हैं, मैं तपस्या कर रही थी तो मुझे मेरा पानी ग्रहण किया, लेकिन मैं उनका क्या करती हूँ, घर की सफाई करती हूँ, मैं उनकी दासी हूँ, ऐसे सोच है। हम अपनी तपस्या तथा सारी आसक्तियों को त्याग दें, अपने में ही संतुष्ट रहने वाले पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण के घर की दासियां बन पाई है। तो लक्ष्मणा ने भी ऐसे ही कहा, सारी रानियां ऐसे कहते, लक्ष्मणा भी रानी है तो वो भी कहती है हम तो दासी है कृष्ण के। औरों की तो बात छोड़िए, बलदेव बलराम जो कृष्ण के बड़ा भाई के रूप में प्रकट हुए, वो शुद्ध सख्य और वात्सल्य प्रेम जैसी भावनाओं से पूर्ण है, लेकिन वो भी भगवान की सेवा करने में लगे हैं। कृष्ण और बलराम में कोई अंतर नहीं है। कृष्ण सेवक भगवान, कृष्ण सेव्य भगवान है, बलराम सेवक भगवान है, सेवक। तो कृष्ण ही अपना विस्तार करते हैं कि कैसे कृष्ण की सेवा करना चाहिए, लोगों को सिखाते हैं। बलराम इसलिए सबके गुरु है। तो वे भी अपने आप को भगवान कृष्ण के दास समझते हैं। तो निस्संदेह ऐसा कौन होगा जो भगवान कृष्ण का दास होने का ये भाव ना रखता हो। ये बहुत सुंदर भाव है। भले ही आप किसी भी भाव में कृष्ण से प्रेम करें, माधुर्य हो, साख्य हो, वात्सल्य हो, लेकिन दास्य भाव तो रहता ही है। वे जो शेष रूपी संकर्षण है, वे अपने हजारों मुखों से दसों रूपों की रूपों को प्रकट करके कृष्ण की सेवा करते हैं। आप देखिए, जब भी कृष्णा तो बलराम रूप में सेवा करते हैं, राम तो लक्ष्मण रूप में सेवा करते हैं, नारायण तो शेषनाग के रूप में सेवा करते हैं, उनके ही उसमें भगवान सोते हैं, शेष शैया में सोते हैं। सदाशिव के विस्तार रूप रुद्र जो असंख्य ब्रह्मांडों में प्रकट होते हैं और अनंत ब्रह्मांड में देवताओं के अलंकार हैं, वे एक गुणावतार भी है, तो वे भी भगवान कृष्ण के दास बनने की कामना करते हैं। श्री सदाशिव हमेशा यही कहते हैं, मैं भगवान कृष्ण का दास हूँ। ये बहुत महत्वपूर्ण है ये जानना। तेहो करे न कृष्णेर दास्य प्रत्याशा, निरंतर कहे शिव मुई कृष्ण दास। तो इसी के साथ आज का चैतन्य चरितामृत का कथा हम समाप्त करते हैं। आगे हम और भी पढ़ेंगे अद्वैत आचार्य की महिमा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद हृदय से। हरे कृष्ण।